बच्चों, इस पार्ट में आप मानव शरीर में रासायनेक समन्वय और एकी करण के बारे में जानेंगे. क्या तुम्हें पता है कि हमारे आकार में कैसे वृद्धी होती है? वृद्धी एक बहुत जटल प्रक्रम है, जिसमें अनेक हॉर्मोन्स की समन्वित क्रिया शामिल होती है. मुख्य रूप से वृद्धी हॉर्मोन्स शरीर की वृद्धी के प्रेरण के लिए जिम्मेदार होते हैं, जो पियूश ग्रंथी द्वारा मुक्त किये जाते हैं. जिसमेदार शरीर के बहुत जाते हैं, जो विशिष्ट कारे करते हैं, जैसे की थाइरोइड ग्रंथी से स्रावित होने वाला कैलसिटोनिन हॉर्मोन्स रुद्धिर में कैलसियम स्तर को नियंत्रित करता है. तो आएए इस पूरे मॉड्यूल में हम रासाइनिक समन्वय और एकी करण के बारे में जानेंगे. उद्धेश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. अंतह स्रावी ग्रंथियों तथा हॉर्मोन्स का वर्णन करना. मानव अंतह स्रावी तंत्र की व्याख्या करना. रिदय, व्रिक और जठर आंत्रिय पत के हॉर्मोन की चर्चा करना. हॉर्मोन क्रिया की क्रिया विधी का वर्णन करना. अंतह स्रावी ग्रंथियां तथा हॉर्मोन. अंतह स्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती हैं जो रुधिर प्रवाह में हॉर्मोन स्रावित करती हैं. इनमें पिनियल ग्रंथी, हाइपो थालेमस, पियूश ग्रंथी, थाइरोइड ग्रंथी, पेरा थाइरोइड ग्रंथी, थाइमस, अधि व्रिक ग्रंथियां, अगनाशय, मादा में अंडाशय और नर में व्रिशन शामिल हैं. हॉर्मोन रासाइनिक पदार्थ हैं जो शरीर में संदेश वाहक अनुओं के रूप में कार्य करते हैं. मानव अंतह स्रावी तंत्र मानव अंतह स्रावी तंत्र हॉर्मोन के कार्यों द्वारा शरीर की अनेक प्रक्रियाओं को बदल देता है. हाइपोथालिमस Hypothalamus मस्तिश्क के निचले केंद्रिय भाग में स्थित विशिष्ट कोशिकाओं का संग्रह है Hypothalamus की तंत्रिका कोशिका पिऊश ग्रंथी से होने वाले हॉर्मोन के स्रावन को प्रेरित करने या रोकने वाले रसायनों को उत्पन करके पिऊश ग्रंथी को नियंत्रित करता है हाइपोथालमस दो प्रकार के हॉर्मोन उत्पन्न करता है मोचक हॉर्मोन और निरोधी हॉर्मोन उदाहरण के लिए हाइपोथालमस से निकलने वाला गुनाडोट्रोफिन, मुक्तकारी हॉर्मोन गुनाडोट्रोफिन के स्राव को प्रेरित करता है जबकि हाइपोथालमस से निकलने वाला सुमेटोस्टेटिक पियूश ग्रंथी पियूश ग्रंथी मस्तिश्क के आधार के मध्य में हाइपोथालमस के नीचे स्थित होती है पियूश ग्रंथी में दोस पष्ठ भाग होते हैं पष्च और अग्रपेंड पश्च पिऊश ग्रंथी तंत्र का उतकों की बनी होती है, यह हाइपोथालमस में बनने वाले दो हॉर्मोन ओक्सिटोसिन और वेसोप्रेसिन का संग्रह और स्राव करती है औक्सिटोसिन बच्चे के जन्म के समय दूद के स्राव तथा गर्भाशई चिकनी पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है वेसोप्रेसिन का मुख्यकार्य मूत्र के साथ जल के हास को कम करके शरीर के जल को सुरक्षित रखना है यह एंटी डायूरेटिक हॉर्मोन भी कहलाता है आगरपियूश ग्रंथी अंतह स्रावी कोशिकाओं की बनी होती है जो सीधे रुधिर में हॉर्मोन का उत्पादन और स्रावन करती है अगरपियूश ग्रंथी व्रिधिक हॉर्मोन GH, prolactin PRL, thyroid प्रेरख हॉर्मोन THH, adrenocorticotrophic हॉर्मोन STH, luteinizing हॉर्मोन HL और putika प्रेरख हॉर्मोन FSH, melanocyte प्रेरख हॉर्मोन MHH स्रावित करती है व्रिधि हॉर्मोन व्रिधि के लिए महत्वपून होते हैं यह समसूची विभाजन में व्रिधि करके कोशिकाओं के आकार और उनकी संख्या में व्रिधि करता है प्रोलक्टिन एकल श्रिंखला प्रोटीन हॉर्मोन है जो दुग्ध ग्रन्थि की व्रिधि और दूध उत्पादन को नियमित करता है थायरोइट प्रेरक हॉरमोन, थायरोइड हॉरमोन उत्पन करने के लिए थायरोइड ग्राथि को प्रेरिद करता है। एड्रीनो कोटिकोट्रोफिक हॉर्मोन का मुख्यकार्य, ब्लुकोटिकाइट्स नामक स्टिरोइड हॉर्मोन के समूह को मुक्त करने के लिए एड्रीनल ग्रंथियों के विल्कुट को प्रेरित करना है। LH और FSH गुनाडोट्रोपिन कहलाते हैं क्योंकि यह जननांगों, नर में, व्रिशनों और मादा में अंडाशयों को प्रेरित करते हैं। LH नर और मादा दोनों में जननांगों से लिंग स्टिरोइड के स्राव को प्रेरित करता है। FSH अंडाशयी पुटिकाओं के परिपक्वन को प्रेरित करता है और यह शुक्राणु के उत्पादन के लिए भी महत्वपून है। Milanocyte प्रेरक हॉर्मोन Milanocytes को सक्रिय करता है जो मिलेनिन उत्पन करते हैं और त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार होता है। Pinial Granthi Pinial Granthi प्रमस्तिश्क गोलार्ध के बीच सिथ होती है। यह मेलेटोनिन उत्पन करती है जो लेंगिक विकास और सोने जागने के चक्र को प्रेरित करता है। Thyroid Granthi Thyroid Granthi ग्रीवा में स्थित होती है जिससे उत्पन होने वाले हॉर्मोन उपापचय, उश्मा उत्पादन और रुधिर में केल्सियम स्थर को नियंत्रित करते हैं। Thyroid Granthi तीन हॉर्मोन उत्पन करती है। Thyroxin T4, Triidothironin T3, Calcitonin T3 और T4 उपापचय और उश्मा उत्पादन को नियंत्रित करते हैं और Calcitonin केल्सियम के रुधिर स्थर को नियंत्रित करने में सहायता करता है। Thyroid Granthi में बड़ी गोलाकार संगरचनाई होती हैं जो पुटिकाएं कहलाती हैं। पुटिका में Thyroglobulin नामक जेल जैसा Glycoprotein युक्त केंद्रिय भाग होता है। T3 और T4 बनाने के लिए Thyroid को बड़ी मात्रा में आयोडीन की आवशक्ता होती है। आयोडीन की कमी के कारण Thyroid Granthi की वृद्धी हो जाती है जो अव Thyroidita या गलगंड कहलाती है। अतरिक्थ Thyroid क्रिया Thyroid अतिक्रियता के कारण व्यसकों में उपा पचय में वृद्धी हो जाती है जिससे अधिक पसीना निकलता है और अधिक भोजन ग्रहन करने के बावजूद वजन घट जाता है। केंसिटोनेन रुधिर क्यालसियम स्थर को कम कर देता है जिससे समस्थिति को बनाय रखने में मदद मिलती है। पेरा थाईरोइड ग्रंती पेरा थाइरोइड ग्रंथियां चार छोटी उतक ग्रंथिकाएं होती हैं जो थाइरोइड ग्रंथि की पश्च सतह पर उपस्थित होती हैं वे पेरा थाइरोइड हॉर्मोन नामक पॉली पेप्टाइड हॉर्मोन उत्पन्न करती हैं PTH रुधिर में कैलसियम स्तर को नियंत्रित करने के लिए कैलसिटोनिन के साथ कारे करता है. यह रुधिर कैलसियम स्तर में वृध्धी करता है. इसलिए जब रुधिर में कैलसियम का स्तर नीचे गिर जाता है, तो PTH के स्राव को प्रेरित किया जाता है. थाइमस थाइमस ग्रंथी चाती के उपरी भाग में रोस्थी के पीछे स्थित होती है यह पिरामिड के अकार की और दो पालियों की बनी होती है जो शरीर की मध्यरेखा को अलग करती है थाइमस ग्रंथी प्रतिरक्षा तंत्र का भाग बनाती है यह थाइमोसिन हॉर्मोन स्रावित करती है, जो प्रतिरक्षा तंत्र को नियंत्रित करने में महत्वपून भूमिका निभाता है। यह T-Lymphosites की सहायता करता है। अधिव्रिक ग्रंथी मनुष्यों में दो अधिव्रिक ग्रंथियां होती हैं, जो व्रिकों के अग्रभाग पर स्थित होती हैं। प्रतिय ग्रंथी का बाहरी भाग अधिव्रिक वलकुट होता है, और अंतह भाग अधिव्रिक मध्यांश होता है। अधी वरिक वलकुट को तीन पर्तों में रगी कृत किया जा सकता है जोना रेटिकुलेरिस यानि आंतरिक परत जोना फैसीकुलेटा मध्धि परत जोना लो मेरिलोसा बाहरी परत अधी वरिक वलकुट की कोशिकाएं दो मुख्य प्रकार के स्टेरोइड हॉर्मोन ग्लूको कोटिकोईड और मिनरेलो कोटिकोईड स्रावित करती है ग्लूको कोटिकोईड ग्लूकोस के रुधिर स्तर में व्रिधी करता है शरीर का मुख्य ग्लूको कोटिकोईड कोटिसॉल है जो शरीर में अत्यधिक ठकान होने पर स्रावित होता है और उस समय ग्लूकोस की अधिक मांग होती है क्योंकि इसका रुधिर्स्तर उलेखनिय धंग से गिर जाता है। कोटिसॉल पेशी प्रोटीन के विखंडन को बढ़ावा देता है और ग्लूको नियोजेनेसिस नामक प्रक्रिया में ग्लूकोस संक्षलेशन करने वाली यक्रित कोशिकाओं से अमीनों अमलग्रहन करने के लिए यक्रित को प्रेरित करता है। मिनरेलो कोटिकोईड बाह कोशिकी ये तरल में पोटाशियम और सोडियम जैसे खनज लवणों की सांद्रता को समायोचित करता है। एल्डोस्टिरॉन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला मिनरेलो कोटिकोईड है। यह व्रिक नेफ्रोन की दूरस्थन लिकाओं पर कारिक करके उन्हें सोडियम आयनों को पुना आवशोशित और पोटाशियम आयनों को उचसरजेद करने के लिए प्रेरित करता है। अधिव्रक ग्रंथी का आंधरिक भाग अधिव्रक मध्यांश रकाणूँ को बना होता है, जो एड्रिनलीन और नॉर एड्रिनलीन दो पदार्थ मुक्त करता है। जब अधिवरिक्क मध्यान्ष हॉर्मोन स्रावित करता है, तो वो रुधिर परिसंचरण और शरीर में थकान होने पर कार्बो हाइडरेट के उपियोग को नियंत्रित करते हैं. उदाहरण के लिए वे रिदय दर को पढ़ा देते हैं, धमनिकाओं और श्वसनिकाओं को फैला देते हैं. अगनाशय अगनाशय युक्त ग्रन्थी जो अंतह स्रावी तथा बाहिस्रावी दोनों रूप में कारे करती हैं. लेंगर हैंस के द्वीब जो द्वीब भी कहलाते हैं, कोशिकाओं का समूह होते हैं, जो पूरे अगनाशय में बिखरी होती हैं. लेंगर हैंस के द्वीप अगनाशयी रस उत्पन करते हैं जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं और ये इंसुलिन तथा ग्लुकोगॉन हॉर्मोन भी उत्पन करते हैं जो रुधिर ग्लुकोस तर को नियंत्रित करते हैं इंसुलिन एक प्रोटीन होर्मोन है जो ग्लुकोस का स्तर बढ़ने पर अगनाशय द्वारा स्रावित होता है और यह रुधिर ग्लुकोस स्तर को कम कर देता है। असामान्य निम्न रुधिर शरकरा हाइपोग्लाइसीमिया का कारण है। इंसुलिन का सबसे महत्वपून कार्य यकृत और पेशी कोशिकाओं में ग्लुकोस के अंतरग्रहन को प्रेरित करता है। ग्लुकोगॉन अमीनो अम्ल और ग्लिसरॉल अनुओं से ग्लुकोज के संग्शलेशन को प्रेरित करके रुधिर ग्लुकोज तर में व्रिद्धी करता है। रुधिर ग्लुकोज तर में असामान्य व्रिद्धी हाईपर ग्लाइसीमिया का कारण है। इंसुलिन का स्थर कम हो जाने से डायबेटीज मेलिटस बीमारी हो जाती है जिससे रुधे शरकरास्तर में वृद्धी हो जाती है व्रिशन व्रिशन कोश में दो व्रिशन स्थित होते हैं व्रिशन शुक्राण उत्पन्न करते हैं लेडिंग कोशिकाई टेस्टोस्टेरोन उत्पन्न करती हैं टेस्टोस्टेरोन प्रोस्टेट ग्रंथी शिश्न, युरित्रा, अंड कोश शुक्राशे व्रिशन रज्जु आदी जैसे नर्जनन अंगों के विकास, परिपक्वता और कार्य को नियंत्रित करता है टेस्टोस्टेरोन के प्रभावों में भारी आवाज, शरीर पर बालों का बढ़ना, जननांगों की परिपक्वता, यौन रुची, प्रजनन, स्तंभन कार्य और आत्म विश्वास में व्रिधि आदी शामिल है अंडाशे अंडाशे श्रेनी में गर्भाशे के दोनों ओर स्थित होते हैं और एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टरोन उत्पन्न करते हैं एस्ट्रोजन मुख्यरूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे की स्तनन ग्रंथि का विकास प्रोजेस्टरॉन गर्भावस्था बनाई रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निवहाता है। यह दुगध के निर्मान और स्त्राव को भी प्रेरिद करता है। धमनिय रुधिर दाब को नियंत्रित करता है। व्रिक द्वारा उत्पन किये जाने वाले एरित्रोपोईटिन हॉर्मोन लाल रुधिर कोशिकाओं के उत्पादन के लिए जिम्मेदार है। जठर आंत्रिय पथ द्वारा उत्पन किये जाने वाले हॉर्मोन गैस्ट्रिन, से CK और जठर अवरोधी पेप्टाइड G.I.P. है गेस्ट्रिन अमाशय में बनता है जो भोजन पचाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अमल उत्पन्न करता है CK और जठर अवरोधी पेप्टाइड होर्मोन जठर स्राव को अवरुद्ध करता है हॉर्मोन क्रिया की क्रियाविधी हॉर्मोन शरीर के सभी अंगों में चक्कर लगाते हैं लेकिन ये लक्ष कोशिका या लक्ष अंग कहलाने वाले केवल विशिष्ट उतक कोशिकाओं या अंगों को प्रभावित कर सकते हैं एक हॉर्मोन से प्रतिक्रिया करने के लिए लक्ष कोशिका की जीव द्रव्य जिली पर विशिष्ट प्रोटीन ग्राही उपस्थित होनी चाहिए। Polypeptide और protein hormone में glucagon, oxytocin, anti-diuretic hormone इत्यादी शामिल है। Steroid hormone में glucocorticoid, mineralocorticoid, testosterone, estrogen, progesteron आदी शामिल है। Iodothironin में thyroid hormone शामिल है। अमीनों अमल के व्युतपन, अमीनों अमल के व्युतपनों के उधाहरन, adrenaline, noradrenaline आदी हैं। क्या आप जानते हैं? अनुसंधान से पता चलता है कि मादा में estrogen का उच्च स्तर, स्थन, गर्भाशय और ग्रीवा के cancer का कारण हो सकता है। उश्मा शुक्राणू उत्पादन को कम कर सकती है। अधिक धूम्रपान करने और alcohol ग्रहन करने से शुक्राणूओं की संख्या कम हो सकती है। सारांश अंतरह स्रावी ग्रंथियां, pineal ग्रंथी, hypothalamus, पियूश ग्रंथी, thyroid ग्रंथी, parathyroid ग्रंथी, thymus, अधिवरक ग्रंथियां, अगनाशय, मादा में अंडाशय और नर में व्रिशन है। hypothalamus मस्तिश्क के निचले केंद्रिय भाग में स्थित होता है। मानव शरीर में दो अधि व्रिक ग्रंथियां होती हैं, जो व्रिक के अग्र भाग पर स्थित होती हैं। अगनाशय, बही स्रावी और अंतह स्रावी ग्रंथी के रूप में कारे कर सकता है। टेस्टोस्टेरॉन नर्जनन अंगों के विकास, परिपक्वता और कारे को नियंत्रित करता है। एस्टोजन मुख्य रूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है। एट्रियल नेट्री यूरेटिक कारक एक रिध हॉर्मोन है। एरिथ्रोपोईटिन हॉर्मोन लाल रुधिर कोशिकाओं के उत्पादन के लिए जिम्मेदार है। जठर आंद्रिय पत द्वारा उत्पन किये जाने वाले हॉर्मोन गेस्ट्रिन, सेक्रिटिन, कॉली सिस्टोकाइनिन और जठर अवरोधी पेप्टाइड हैं।